अश्लाम लैकूं लाई। स्टूुदेंट्स, अमीदय क्या रहते है इस्टिक्स है लोगों नेकम घृपपेरिक्शकन नहीं समझ आही होगी मैं इसके एक्स्प्रेशन जो है वह फिर से तरह एक दफा रुपीट करने जा रहा हूं ठीक है उसका आप लोगों ने अच्छी तरह से समझ लेना है ताके जो एक्स्प्रेशन है वह हमारी अच्छी तरह से कम्प्लीट हो जाए तो बात शुरू करते हैं वेटे प्रोह कर एक्सफ्ण Ander, Σजर एक्साव से पह एक्छी तरह से वह अ अ अुर सक्ष्ण एवकरिशन वी से सो अ चेंजिंग और लिट्वर्ट इंटु गैस हम लोगों ने कल पड़ा था कि विटा कोई भी ऐसा प्रसेश इसमें एक जो लीट्वर्ड है वो अपने गैस ते इसमें चेंज हो जाता है हम इसको एवैपूडेशन कहते हैं कि टीज कि रिवर्स और कन電 saq यह खन सेशन का डिवर्स होता है आनि के जो sự सैकनल इंसेशन में होता कि आ सोथेगे लिते अजब स्थेंछ यह एक एंडोथर्मिक प्रोसेस होता है एंडोथर्मिक वो प्रोसेस होता है जिसमें पीटा हीट जो है वो एब्जॉब होगी होती है इसका कहने का मतलब यह है लिए उसकी इंसरे इंटरि मोलीकुलर फॉर्स तोरना होगा उनकी को ब्रेक करने के लिए ऑधिनेटली वे दिए तो गिव सम एनर्जी हमें कुछ एनर्जी जो है वो देती होती है ठीक है जैसे पॉर एक्जाम्पल मैं यह कहता हूं कि विटा यह मैं पास अब एक कंटेनर है और इस कंटेनर के अंदर यह मैं पास बिटाजी लीकूर्ड है ठीक है वाटर मॉलीकूल से अब हम लोगों ने कल लोगों मुव करना और इनकी मोब्मेंट वज़ा यह भी होती है कि जड़ा होती है किसी की आवरीज होती है और कि होती है अब जाहरी बात है कि यह मॉलीकूल जो है वो एक डूसरे के साथ अट्रेक्ट भी होते हैं इन्हें गार कोई जो कहिने आपस में बांद के रखती है भी पर जाहर अब घब आप इसे एड़के पर नहीं करेंगे तेकंड डेंगे तो तो हीट करने का मतलब क्या है कि आप इसे एनर्जी दे रहे हो ठीक है जो आप इसे हीट करेंगे तो हीट करने का मतलब यह है कि आप इसे एनर्जी प्रवाइड कर रहे हैं और एनर्जी प्रवाइड करने पर यह जो मॉलीक्यूल्स है यह इस एनर्जी को एब्सॉब करेंगे और energy को absorb करने के बाद यह जो इनर्जी को एब्सॉब करने के पाद इनकी kinetic energy में इजाफा हो जाएगा जब इनकी kinetic energy जो है वो average से ज़्यादा हो जाती है तो यह molecule जो है न यहां से तमाम intermolecular forces को तोर देंगे और फिर यहां से बाहर निकलाते हैं जब यह बाहर निकले तो ड़ेपियलि आप इसे फिर क्या नाम देंगे कि यह वेपर थे के लिए यह जब तक यह लेकिन जब यह बाहर आगया तो यह क्या बन गया वेपर ग्युश्चौ हैं तो मॉली का उन ज्चू है वो बिटा लीक विपर्स में कंवर्ट होने के लिए मि लेकिन लिक्वर्स फिरेष्ट मॉलिकूल्स इन्टीं इंदि मॉफमेच नहीं करनेटि इन इन्टीं नहीं ते मॉलिकूलरेष्ट कुछ इंदि पुंडियों। होती है लेकिन कुछ की एवरीड से जादा भी होती है ठीक है ना प्यू मॉलीकूल है जो है वह होती है पुर डेफिनेटली बीटा एट्रेक्टिव पॉर्स में वह उससे डॉमिनेंट हो जाती है और वह फोरी वहां से कर जाते हैं और बाहर निकलाते हैं हम इसे का नाम देंगे खेक हो गया अब हम आगे जो पढ़ने लगे हैं वह है कि याद रखेगा इस प्रोसेस टेकिंग प्लेस एट ऑल टेंपरेचर यह स्टेट्मेंट में आई भी आए बोड के अंदर जो है इस विल टेक प्लेस एड डै अगर टेंपरेचर बहुत जादा हाई है तो यह बहुत बहुत हो गया वापरेशन अगर भी टेंपरेचर रेंगे तो तो प्याआइशन प्रोसेस भी बहुत नो करेंगे तो अगर नो process taking place at all temperatures the rate of evaporation is directly proportional to temperature it increases with increase of the temperature because of increase in kinetic energy of molecules after this evaporation is a cooling process evaporation is a cooling process evaporation is a cooling process what is the cooling process remember that evaporation when the molecules evaporate evaporate molecules evaporate the remaining molecules which is in the liquid the kinetic energy is reduced okay this is the example कि का मतलब क्या है इंधिक का मॉलीकुल यहां से व्यपकसर में बाहरा निकलता है यह इस का इसकी की यहां से वाँनिक निकलेगा इन्डी फ़ॉर्म बाहर निकलेगा इन्डी कि जब मॉली के उनके करेंगी हैं तेका है ना जानी के जब मॉली क्यों इसे और ज्यादा ही तो अब्सक्राना होगा और ज्यादा एंची तो यह सरांड दैट्स दी रीजन कि हम इसे एंडो थर्मिक प्रोसेस प्रिए रहे हैं कि एक एंडो थर्मिक प्रोसेस है ठीक है ना इंडो थर्मिक प्रोसेस और एंडो थर्मिक प्रोसेस के साथ यह जब हीट को एब्जॉब करेगा तो साराउंडिंग से जब हीट अब्जॉब होगी तो बेटा इंडी रिजर्ट क्या होगा कि हमें जो है ना फूल होता है कि हमें जो है ना फंड़क मसूस होती है जैसे जिसाल के तौर पर अगर मैं आपको लेता हूँ कि अगर आप अपनी स्किन के उपर लगाते हैं तो फोरी होती है और इसके होने है तिक ने इसे हम बोलते हैं अगर आपने देखा हो तो वह अक्सर जो स्पृट्स है इसको बिखा होता है अल्कोहल ठीक है तो बिटे इसका बॉलिंग क्वाइट कम होता है जिसकी वरे से यह फोरी एवैपोरेट हो जाते है और इसके वैपोरेट होने पर हमें पूलिंग और इसके जो कम हो गई है और आपने सरणंडींग जिसकी वजह सरौंडिंग का temperature decrease होगर हमें cooling feel होती है example उसने आपको दी है for example when we put a drop of alcohol on palm the alcohol evaporate and we feel cooling effect okay इसका short question आता है evaporation is a cooling process justify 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 इस पराग्राफ पर कॉसन आएगा what is the relationship between temperature and evaporation what is the relationship between temperature and evaporation what is the relationship between temperature and evaporation evaporation depends upon the following factors अब हम बात करेंगे factors के ठीके नहीं एक long question आता है और यह short में भी आ जाते हैं बेटे और long में कैसे आएगा के what is evaporation and explain the different factors effect the rate of evaporation इसमें आपने इसकी definition लिखनी होगी और direct factors की तरफ आजेंगे सबसे पहला effect factor जो है जो इसको effect करता है वो है surface area बात करते हैं यह वड़ी surface area तो surface area हम कहते हैं कि भई जो भी container है ठीक है ना उसका जो diameter होगा हम उसको surface area consider करेंगे जैसे मिसाल के तौर पर यह मेरे पास एक container है अब मैंने इसमें liquid डाल दिया हुआ है ठीक है for example यह वान लीटर है अब इसमें जो molecules हैं इसे बाहर निकलने के लिए जो उपर diameter available है वह बहुत ही कम है जैसे कि यहां से सिर्फ तीन या चार molecules at a time यहां से बाहर निकल सकते हैं इससे जादा वान लीटर वाटर है तो वह सर्फस अरिया भनने की वज़ा से diameter भनने की वज़ा से molecules को escape होने के लिए जो जगा है वह ज्यादा अवेलेबल हो गई है अब ज्यादा जगा अवेलेबल होने का मतलब क्या है कि जो molecules हैं अब वह ज्यादा सर्फस रख रहे हैं सर्फस अरिया रख रहे हैं ताके वह अवेपोरेट हो सके अब डेफिनेटली वान टू थ्री फोर फाइव सेक्स सेवन एट नाइन टेन यानिके इस diameter के यहां ऑली ज्यादा अवएपोरेट हो रहे हैं जितने ज्यादा अवैपोरेट होंगे उतना द्रीट वैपोरेशन भरेगा डेफिनेटली ठीक यहनिक रेट अवेपोरेशिन आप दिनस कर रहा है बाई इंक्रीजिंग शर्फस एडिया सर्फस एडिया भढ़ने पर इते र तो जमीन पर जाए तो यह वो जल्दी एवक्परेट हो जाता है वजा क्या होती है वह बर गया है उसका ठीक है ना सर्फस एरिया भड़ने की वज़ासे ऐसा हो यह आप है यह इसने एक्जम्पल यहां बेर आपको दीवी है इसे अरिया सर्फस फिनामेना ग्रेटर इसे इरिया ग्रेटर इस एवापोरेशन वाइस वर्सा इसे प्लेट होती है तो अक्सर लोग क्या करते हैं जल्दी ठंडी करनी होना तो फिर डाल लेते हैं जब का डायामेटर वो कम होता है जबकि जो नीचे सॉसर है जो एक प्लेट उती तो फैल जाता है और मौलीकूल बहुत जल्दी एवैपोरेट होटा है जितनी जल्दी वह सरांदिंग से हेड़ बहुत पर एक करेंगे यह निकुलिंग पर सैस्पी बढ़ेगा चाहे जल्दी surface area of the tea cup दूसरी बार temperature की करेंगे तो temperature अभी हमने देख लिए वेटा कि temperature जो है वह जितना भड़ेगा उतना rate of evaporation भी भड़ेगा ठीक है यानि कि temperature बढ़ाने पर rate of evaporation में जाफा होता है क्यों जाफा हो रहा है क्योंकि कि दिए गल्य हो डिए की नेटिक नेजिमें सबाओगा ज फोलमी कुष जल्दी जल्द सब्सक्राइब दिए अबड़ेगा पॉरे जिसे यह ज़्दी अवापरेट गल्याइज कीचिए अवड़ेट इन-टक्रेट्ट्रश ज सब्सक्राइब फर इसक्त्रच इवचे आल्द than that of a container with cold water this is because of the hot water evaporates earlier than the cold water last time intermolecular forces intermolecular forces ठीक है अभी मैंने बताया के molecules को evaporate होने के लिए उनकी intermolecular forces को तोरना बहुत ज़रूरी है अब अगर intermolecular forces बहुत ज्यादा strong होंगी ठीक है इस intermolecular forces बहुत ज्यादा strong होने की वज़ा से देनीड मोर कानेटिक एनरजी उन्हें बहुत ज्यादा कानेटिक एनरजी की जरूरत होगी इसका मतलब ज्यादा कानेटिक एनरजी तभी मिलेगी जब temperature भड़ेगा ठीक है जैनि उन्हें बहुत high temperature required होगा intermolecular forces को खतम करने के लिए तो intermolecular forces strong होने का मतलब यह है कि rate of evaporation कम होगा ठीक है एड़ पर्टिकुलर temperature और उसके comparatively अगर हम कोई एक ऐसा liquid देख लें जिसमें intermolecular forces weak हैं तो वो जल्दी evaporate हो जाएगा as compared to liquid that has a strong intermolecular forces ठीक है अब जैसे मैं आपको example देता हूं alcohol का boiling point कितना होता है 78 degree Celsius क्यों क्योंकि उसके अंदर intermolecular forces weak as compared to water water का boiling point क्या होता है जी 100 degree Celsius यानि कि अगर मैं 78 degree Celsius temperature करूं तो उस पे तो alcohol evaporate होना शुरू हो जाएगा जबकि water अभी evaporate नहीं होगा क्योंकि water की अंदर intermolecular forces strong है water has a high hydrogen bonding उसकी strong hydrogen bonding होती है तो यह reason है हमारे पास यहीं उसका last point है उसने समझाया हुआ है कि intermolecular forces are stronger molecule face difficulty in evaporation for example water has a stronger intermolecular forces and alcohol therefore alcohol evaporates faster than alcohol then water